दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। BSSC ने 23 और 24 दिसंबर को टोटल तीन SHIFT में बिहार सचिवालय सहायक का परीक्षा कंडक्ट कराया था। पहला SHIFT का जो पेपर लीक हुआ था एक घंटा पहले ही उसको ईओयू को भेज दिया गया था, जिसके आधार पर देखिएगा कि फ़र्स्ट SHIFT का पेपर रद्द कर दिया गया है। उसके लिए Notice जारी किया गया है। पहले प्रेस आपको रिलीज आया था सरकार की तरफ से रात को ही, और फिर आप देखिएगा कि ये Notice आया है जो कि 26/12/2022 को, यानी रात को ये भी अपडेट किया गया है। इसी डेट में आपको ये रद्द किया गया है, इसलिए ये अपडेट किया गया। इसे मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। अब सवाल ये हो रहा है कि क्या ये जो परीक्षा है सिर्फ फ़र्स्ट SHIFT में ही ऐसा हुआ था या और भी SHIFT में हुआ था? तो देखिए, काफ़ी अभ्यर्थी के मन में यही सवाल है कि सिर्फ फ़र्स्ट SHIFT को क्यों, और उनका सवाल भी उचित है, सोचने का तरीका भी ठीक है, क्योंकि तीनों SHIFT का जो पेपर है वो वायरल हुआ है। तीनों SHIFT का जो पेपर बाहर कैसे आ गया? सवाल सबसे बड़ी है कि तीनों SHIFT का जब पेपर किसी को नहीं दिया गया और एक SHIFT का यानी कि 24 तारीख को तो ओएमआर सीट भी दिखाई दे रहा है। मैंने आपको वीडियो बनाकर उसमें बताया था कि ओएमआर सीट भी दिखाई दे रहा है और उसको पकड़ना तो और भी आसान है, लेकिन उस पर क्यों नहीं लोग ध्यान दिए। सबसे पहला बात यह है कि जो तीनों SHIFT का बात है वो रखने में थोड़ा ये लापरवाही बरती गई। कम से कम जब भी रखा जाए तो तीनों SHIFT का बात रखा जाए। एक SHIFT को तो कैंसिल किया गया, नो डाउट, वो तो सभी लोग जान रहे थे कि एग्जाम से पहले ही फेसबुक पर यानी यूट्यूब पर हर जगह वो पेपर आ चुका था, तो उसमें तो सरकार पीछे अपना कदम नहीं कर सकता था, क्योंकि साफ साफ दिखाई दे रहा था कि पेपर लीक हुआ है, ठीक। और ये पेपर लीक हुआ है तो उसके चलते आप देखिएगा ये 26/12/2022 को जो Notice निकाला गया है, इसमें देख लीजिए क्या क्या दिया हुआ है कि तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 दिनांक तेईस बारह दो हज़ार, तेईस बारह दो हज़ार बाईस को दो चरण और चौबीस बारह दो हज़ार बाईस को यानी कि एक चरण, यानी टोटल आपको देखिएगा तीन SHIFT में एग्जाम हुआ था। अड़तीस जिलों में ये एग्जाम हुआ था और 10 से लेकर सवा बारह बजे तक एग्जाम ये कंडक्ट कराया गया था। तो इस पर देखिएगा कि ये फ़र्स्ट SHIFT के बारे में बताया जा रहा है कि प्रथम चरण का कुछ पन्ने व्हाट्सएप पर प्रसारित हुए, जिनका मिलान करने पर ज्ञात हुआ कि प्रश्नों के पन्ने प्रथम चरण की परीक्षा से संबंधित है। सूक्ष्म सत्यापन एवं जांच के क्रम में उस केंद्र के संबंध में भी ज्ञात हुआ कि जहां से प्रश्न पत्र के पन्ने परीक्षा केंद्र से बाहर आए हैं, अर्थात आर्थिक अपराध इकाई पटना के साथ उक्त के संबंध में उपलब्ध महत्वपूर्ण जानकारी साझा की गई। तत्काल अनुसंधान की अग्रिम कार्रवाई करने का अनुरोध किया गया। आयोग द्वारा इस घटना को गंभीरता से लेते हुए अभ्यर्थी का आयोग के वेबसाइट, आयोग के वेबसाइट पर दी गई आवश्यक सूचना के माध्यम से उसी दिन आश्वस्त किया गया था कि प्रश्न पत्र के परीक्षा केंद्र से बाहर आने से यदि परीक्षा की स्वच्छता और पारदर्शिता तनिक भी प्रभावित हुई होगी तो आयोग प्रथम चरण की परीक्षा रद्द करने में कोई भी देर नहीं करेगा। अभी तक जांच के क्रम में कुछ ऐसे प्रमाण मिले हैं जो परीक्षा की स्वच्छता और पारदर्शिता को दूषित करने का इंगित करते हैं। यानी कि मूल रूप से ये खुलकर नहीं बोल रहे हैं कि बड़े स्तर पर जो हुआ है ये धांधली हुआ, ये पेपर लीक हुए हैं। क्योंकि एक बात आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि इन्होंने जांच किया और जांच करने के बाद ये खुद अपने Notice में बता रहे हैं कि जो ये पारदर्शिता है ये खत्म हुआ है और स्वच्छता भी खत्म हुआ है, एग्जाम प्रदूषित हुआ है।
तो कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं कि इसमें कितने बड़े बड़े लोगों का हाथ होगा। बस जो है जो आपका सोच है, जो हम लोग का सोच है, जो मेन टारगेट है, उसको डाइवर्ट करने के लिए ये ऐसा किया जा रहा है कि पहले एक SHIFT के Exam Cancel करो, फिर लड़कों को देख लो कि लड़का शांत हो गए, देन दो SHIFT के एग्जाम ना cancel किया जाए। लेकिन ये आपको पीछे पर नहीं हटना है, पूरा एकदम आपको दोनों SHIFT का और भी बचा हुआ है, ताकि दोनों SHIFT के भी अभ्यर्थी जो है परेशान है, कह रहे हैं बार बार कि सर ये भी होना चाहिए। और हम आपके पहले भी बोले थे कि जैसे ही तीनों SHIFT का पेपर बाहर आया है तो कम से कम इस आधार पर कि पेपर आप नहीं देते हैं, ओएमआर सीट आप नहीं देते हैं और आंसर जो है ओएमआर सीट के सा, साथ आपको पेपर वायरल हुआ है, तो एग्जाम तो जरूर प्रभावित हुआ होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अतः समय विचारोपरांत आयोग द्वारा दिनांक तेईस बारह दो हज़ार बाईस को आयोजित प्रथम चरण यानी 10 से जो सवा बारह बजे तक हुई थी परीक्षा रद्द करने का निर्णय लिया गया और ये 45 दिन बाद परीक्षा आपको कंडक्ट कराया जाएगा, ऐसा बताया गया है। ठीक, तो ये आपको प्रथम चरण का तो रद्द कर दिया गया है, तो क्या सेकेंड और जो थर्ड है यानी कि सेकेंड SHIFT और थर्ड SHIFT का, यानी कि आपको 23 दिसंबर के सेकेंड SHIFT का और 24 दिसंबर के फ़र्स्ट SHIFT का, इस पर क्यों नहीं आपको संज्ञान लिया गया? कम से कम इस पर BSSC क्यों नहीं जांच किया? इस पर जो अपराध इकाई है वो क्यों नहीं आर्थिक अपराध इकाई जांच किया? कम से कम ये भी आपको लड़के साफ दिखाई दे रहा है, हर जगह सर्कुलेट हो रहा है, सब लोग उस पर देखिएगा वीडियो भी लोग काफ़ी बनाए हुए हैं, बहुत से लोग तो यहाँ पर के फेसबुक पर भी अभी अपडेट किए हुए हैं, वहाँ से भी वो जाकर अपना जाँच कर सकते हैं। जो, जो अपराध इकाई को भेजा गया है पूर्व रूप से, जिसका आपको पीडीएफ जो उसी पर अपराध इकाई संज्ञान ले रहा है, लेकिन उनका ड्यूटी ये भी होना चाहिए कि जिस बारे में अभ्यर्थी कंप्लेन कर रहे हैं, क्योंकि वो आ, सामने आकर नहीं बोलना चाह रहे, क्योंकि उनके अंदर मन में डर है कि कहीं कहीं का खुन्नस कहीं लोग निकाल लेंगे। और बिहार में अक्सर ये होते हुआ है कि जो आपको पकड़वाने जाने को उनको ही पकड़ कर डाल दिया जाता है। तो कहने की आपराधिक को स्व आपको पढ़ना, ये स्व आपको जांच करना चाहिए, ठीक। और ये जांच कर कर ये कम से कम जो मन में चल रहा है कि दोनों एग्जाम के प्रति उसकी क्या सच्चाई है और क्या उसमें भी बृहद स्तर का चोरी हुआ है, उसमें भी कौन से लिप्त है, उनको जेल में डालना चाहिए। और आगे से ये जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि जब भी एग्जाम हो वो स्वस्थ और पारदर्शिता के साथ हो। तो कम से कम अभी दो SHIFT है और उसके लिए भी जीव जान लगा देना है। दो SHIFT जो है यानी कि जो सेकेंड SHIFT है और थर्ड SHIFT है कि क्या, क्योंकि प्रभावित होगा, श्योर है कि अगर पेपर लीक हुआ होगा तो कटअप बढ़ेगा और एग्जाम प्रभावित होगा, तो एक SHIFT cancel करने से कोई फायदा नहीं है, ठीक। बाकी ये नोटिस मैं टेलीग्राम पर डाल दिया था। आप, आप लोग क्या इस बारे में सोचते हैं जरूर बताइएगा कि दो SHIFT और भी बचा हुआ है और उस बारे में भी आंदोलन होगा, उस बारे में भी ट्विटर कैंपेन होगा और ज़रूर मुझे लगता है कि BSSC को लास्ट में ये दोनों paper cancel करना पड़ेगा, यानी कि सेकेंड SHIFT का भी और थर्ड SHIFT का भी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, अपना सोच जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।